आज का किचन टिप्स बहुत यूश्फुल है जिसे मैं अपने घर और किचन में इस्तेमाल करती हूं जी हाँ दोस्तों नमस्कार दोस्तों क्रिटी क्राफ्ट में आप शिभी का स्वागत है तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कॉमेंट के साथ सेर जरू कुलुच दोस्तों इस तरह से कुकर को ढ्रिकन हमारा दिक जब इसका करता है तो करते क्या है तो कि के रवड है इसका खर्याब हो जाता है धी क्टी उतने में त्बे पीं से उसका ठाटे तो निकाल के फ्रीज में रग देते है कि फोड़ी सी टाइटी hero Data तो यह लिक हे लेकने में लिक नहीं करें लेकिन्हेंन घजा ठीक हो गाए तो इस को तो इस तरह हम न्या पह्ली थीक हो घौरी सर्वास we कुरते हैं और रवड हम दूसरा इस्तीमाल करते हैं तू नहीं पाला चारभ इंधे संहीं ने चाहिसें पहुत्श में चीमी एक एक कर शकerne देखने में अच्छा लगता है और जाड़े थरी एस तरह से हमारे चीमटी कफड़े हम डालते हैं उसमेंल एक करके कहीं खुम हो जाती यह सारी चीम्टीा यह हामें मिलते भी नहीं है तो इस त któries से आप इसमें लगाएंगे तो आपकी किलिपी ये शिप्टी भी रहेगा और कहीं खोएगा भी नहीं और कहीं भी इसको अगर आप हैंग भी कर देंगे तो देखने में भी अच्छा लगेगा कोई नहीं कह सकता है कि विकार लग रहा है तो देखिए इस तरह से मैंने लगा दि तो दोस्तों इस तरह से अगर वड़ कhrाब होता है तो आप इसको कहीं भी हैंक कर सकते हैं इसमें चिम्टी वगईर लगा के कहीं भी हैं कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं आगले ट्रीफ के तरफ ढ़िलिम फेमारे ज्वेलरी पर्स को ली Counter तो दोस्तों इस तरह से जब हमारी जोल्री वगरा इसमें सी खतम हो जाती है तो हम इस तरह से पर्स को इस्तिमाल नहीं करते हैं फैकी देते हैं जादी तर तो चले हम इसको इस्तिमाल करेंगे तो देखे होता क्या है इस तरह से जब हम कहीं सफर वगरा में जाते हैं तो क्या भचेता必न की सपना इया है प्रतल र सामने सी जब पीटीकोट्न, लिखने झुर सेमने इस तरह Из één मुझे अपने आटेश कर लेला तो लिखिये इस तरह से इसको हम अटेश कर लेंगे तो यह क्या है ना कि इस तरह से पीन के हैल्प से हम इसको अटेच कर लेंगे और जब भी आप इस तरह से पिटी कोट पढ़ेंगे ना तो इस तरह से आपका ज्वैलरी पर्स यह आपके साथ ही मिलेगा और कहीं गुम भी नहीं होगा नहीं आपको टैंसन लेने की जरूरत है तो देखें इस तरह से मैंने पर्स को अटेच कर दिया है और आप अपनी ज्वैलरी बहुत इजली तरीकी से इसमें रख सकते हैं और बे धड़क सफर भी कर सकते हैं आपको कोई टैंसन नहीं रहेगा कि हमारा बैक जोड ले जाएगा या कहीं हो जाएगा तो यह आपका ज जोड़ी बार्स ले रख दिया दोस्तों चोटा सा ट्रीक है पर बहुत काम का है तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले की तरफ जब भी हम रोटी बनाते हैं साम को तो आपनी देखा होगा दोस्तों किस तरह से एक दो रोटियां हमारी बच जाती है या तो हम इसको ते लगा के खा लेते हैं या तो हम इसको गाय को दे देते हैं तेखिए अगर जादे बच जाती है तो हम इसको तेल लगा के खा लेते हैं या तो हम इसको गाय को खिला देते हैं जी हां दोस्तों तो चलिए मैं इस रोटी में से एक छोटा सा टुकडा ले लिया हूं और टुकड तो दिखेए स्टील का बरतन में नहीं लिः में इसको क्रोकरी ली हूँ तो इस तरह से खार अब जाएगा तो किली में इसमें हार्पिक को डाल लिया है और मुझे करना क्या है चम्मक्स के हेल पाल सफाई कर हो देंगि देना है मिक्सिका जार हमारा अंदर्टे कल danny कर साइड से कितना परत जमा हूँ है नहीं कर krijgen को अंधर जमा हुआ है मैं उसको दिखाती हूँ कि अगर आप इसके अपसी सफाई कर एंट तो बहुत इजली तरीके से शफाई हो जाता है और कोई प्रोग्लम नहीं होता है तो दोस्तो आप इसको इसको इस टील पर डारेक्ट हम किसी हार्पिक को नहीं लगा सकते हैं इस तरह डारेक्ट लिए लगाएंगे ने तो आपका ये बरतन भी खराब हो जाएगा पालिस दूम पाली प्रथें तो इस टेल से खराब जाएगा या तो आप इसको अघर को इस्तिमाल कर रहे हैं कि अजा रहे हैं मिझे बलगे लाटी खूँ को इस्तिमाल कर सकते हैं so this days देले में बowser छाएंगे खगह तो आप इसको आटी में वी तरी तो तो अगर इस तरह है हुटा है मिक्सिक जार तो आप इसको क्लीन कर सकते हैं साफ कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले डीचिप के तरफ आप देखी देख पारेऊंगे बूख है दो क्या होता है कि इस तरह से जब भी हम प्चक कब भूख हो गया है घर में कोई मेंबर भी पड़ रहा है चोटा मुटा बच्चा पड़ रहा है बड़े बच्चे हैं तो दिखे आपने देखा ओंक जाते तर ते बीच वाला यह जो पीज होता है तो प्राटा है त तो देखे हमने इस तरह से आठे इस्तिमाल करते थे या तो चावल कमाड हो गया हम उसका इस्तिमाल करते थे हम उसको उसको इस्तिमाल करते थे जो चावल कमाड निकलता है उससे हम अपनी कोफी किताब को चिपकाते थे चली वही कुछ याद आ गया है तो इस तरह समयने जितने भी पेज निकले हुए तो प्रेग्र झे निकली लेती इस ज Must Look दोस्तो यह चोटा से सट्रीकिश आप देख पा रहे होंगे कि यह आठे से जिपकार रहेंगे या नहीं दोस्तों यह बिल्कुल आटे के हेल्प से चिपक जाएगा अब बिल्कुल परफेक्ट है तो इस चोटा मोटा ट्रीक है यह ट्रीक आप लोग जरूर आजमा की दिखिएगा इस तरह से आपके पास गुलू नहीं है गम नहीं है फेवी कोल नहीं है तो आप यह करने बार है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा तो दोस्तों हमारे वीडियो को आप कहां से देख रहे हैं मुझे कोमेंट करके जरूर बताइएगा मिलते हैं इसी तरह से नेक्स वीडियो में